Hello everyone, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Nursing Education के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान community health officer और rajsthan ANM और rajsthan GNM संविदा भर्ती 2024 के अंदर जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुए हैं और उनके रिजल्ट को लेकर इस वक्त की बड़ी अपडेट आ चुकी है। कब किसका कब रिजल्ट आएगा इसके बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो के लास्ट तक बने रहें। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने Nursing Education के टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। उसका लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। टेलीग्राम को ज्वाइन करने का बेनिफिट ये है कि वहाँ पर आपको हर एक भर्ती की पीडीएफ हो चाहे कोई इन्फॉर्मेशन हो, सबसे पहले मिलती रहेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर परीक्षा का नाम जिसका आंशिक परीक्षा परिणाम जारी किया जाना है और आंशिक परीक्षा परिणाम जारी करने की संभावित समय अवधि जो है आरएसएमएसबी की ओर से जो संभावित एक्सपेक्टेड date है वो डिक्लेयर कर दी गई है। तो अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा 2022 लेवल द्वितीय संस्कृत छब्बीस चार दो हज़ार चौबीस से तीस चार दो हज़ार चौबीस के बीच में इसकी एक्सपेक्टेड date है। अध्यापक सीधी भर्ती परीक्षा 2022 लेवल द्वितीय पंजाबी की छब्बीस चार से तीस चार के बीच में आने की संभावना है। और सूचना सहायक जो भर्ती है दोस्तों 2023 उसका दो माह मई 2024 से 6 मई 2024 के बीच में रिजल्ट आने की संभावना है। हमारी कनिष्ठ लेखाकार एवं तहसील राजस्व लेखाकार संयुक्त सीधी भर्ती 2023 नौ पाँच दो हज़ार चौबीस से चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस। हमारी जो भर्ती है संविदा नर्स जीएनएम और महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता एएनएम संविदा 2023 भर्ती है वो 17 मई 2024 से 21 मई 2024 के बीच में इसका रिजल्ट है वो आने की पूरी संभावना है। कृषि पर्यवेक्षक भर्ती जिसका बाईस मार्च दो बाईस मई 2024 से 27 मई। सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी संविदा 2022 जो भर्ती है वो 29 मई 2024 से 1 जून 2024, मतलब 29 मई से 1 जून के बीच में आपका रिजल्ट है वो आने की पूरी संभावना है। जो कैंडिडेट वेट कर रहे थे कि सर इसका रिजल्ट कब तक आया आएगा, तो ये एक संभावित तिथि है। और जब आरएसएमएसबी ने जो आंशिक जो संशोधन सॉरी परीक्षा की जो संभावित तिथियां बताई है तो लगभग वो सटीक ही जाएगी, क्योंकि पता है आजकल आलोक राज जी है वो बहुत एक्टिव है और टाइम पे काम करके दे रहे हैं, तो आपका भी रिजल्ट बहुत जल्द आएगा। निश्चित तौर पर आपको ये, ये, ये सूचना आपके लिए बहुत बेनिफिट हुई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.